नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं Deeksha Digital Learning और मैं हूं Dr. Kartar Singh. मित्रों, पिछली क्लास में हमने देखा था संस्कृत के जो अर्वाचीन कवि हैं उनको लेकर के हमने प्रश्नों की समीक्षा की थी। आज उसी श्रृंखला को हम आगे बढ़ा रहे हैं। इससे पहले मैं बता देना चाहूंगा कि यदि आप नेक्स्ट लेट की तैयारी कर रहे हैं, कॉलेज लेक्चरर को लेकर के आप तैयारी कर रहे हैं या अन्य किसी स्टेट बोर्ड की पीसीएस के लेकर आप तैयारी कर रहे हैं और यदि संस्कृत आपका विषय है तो उसमें जो आपकी एक यूनिट आती है अर्वाचीन कवियों को लेकर के, उससे संबंधित बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला हम जारी कर रहे हैं। कंप्लीट ये जो प्रश्न है, जिन प्रश्नों को हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं, ये हमारी संस्कृत की पुस्तक Dr. Kartar Singh द्वारा लिखित जो है संस्कृत के मूर्धन्य रचनाकार, उस पर आधारित है। तो यदि आपको लगता है कि आपके लिए प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है तो निश्चित रूप से हमारी श्रृंखला के साथ आप जुड़ सकते हैं। पिछली कक्षा में हमने जिन प्रश्नों की समीक्षा की थी उन्हीं प्रश्नों को विस्तार देते हुए आगे के प्रश्नों की समीक्षा करते हैं। तो आइए देखते हैं आज कौन से महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम अपने इस आज की श्रृंखला में शामिल कर रहे हैं। पिछली कक्षा में हमने दस प्रश्नों की समीक्षा की थी और उसके आगे के ग्यारहवें प्रश्न की समीक्षा हम यहाँ पर कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, आदर्श रमणी रचना को किस कोटि में रखा गया है? एक बार पुनः मैं प्रश्न को दोहरा देता हूं जिससे आपको समय मिल जाए। सवाल है, आदर्श रमणी रचना को किस कोटि में रखा गया है? नंबर ए नाटक, बी उपन्यास, सी महाकाव्य और डी खंडकाव्य। आदर्श रमणी, अब सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि आदर्श रमणी कृति किन की है। तो यदि आप ये जानते हैं कि आदर्श रमणी कृति किन की है तो निश्चित रूप से आपको ये भी पता होगा कि आदर्श रमणी नामक जो कृति है उसको कौन सी विधा के अंतर्गत रखा गया है, अर्थात उसको उपन्यास के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, ध्यान रखना आपको आदर्श रमणी, ठीक है, क्योंकि आपको याद रखना है कि भाई कहाँ कहाँ से लिया गया भट्ट साहब की रचना। अब भट्ट साहब की रचना में आपको देखना है कि कौन से भट्ट साहब की रचना है, तो विभिन्न रूप से सारी की सारी चीजें आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। तो इसका उत्तर हो गया उपन्यास की कोटि में इसको रखा गया है। सवाल केवल आदर्श रमणी किस कोटि में यही नहीं बनता, मैंने कहा यह भी बनता है कि आदर्श रमणी किसकी कृति है, किसकी रचना है, तो ये भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पुण्यश्री चरितम कृति के रचनाकार कौन है इनमें से? पुण्यश्री चरितम कृति के रचनाकार A Ramprasad Shastri, B Vidyadhar Shastri, C Brahmanand Sharma, D Nityanand Shastri. Punyashree Charitam, यदि आपने पुस्तक को पढ़ा है जहां से भी आपने पढ़ा होगा, यदि आपने उस पुस्तक को पढ़ा है तो भली भांति आपको पता होगा कि पुण्यश्री है किन्हीं जैन साध्वी के चरित्र के ऊपर आधारित ये कृति है। तो यदि इतना आपको क्लू मिलता है, इतना आपको हिंट मिलता है कि पुण्यश्री जैन साध्वी के चरित्र पर आधारित कृति है, तो आप ये भी भली भांति जान जाते हैं कि इस कृति के रचनाकार कौन है। मैंने बताया कि हमारी जो कृति है, हमारी जो पुस्तक है संस्कृत के मूर्धन रचनाकार, एक एक पुस्तक को अलग अलग ढंग से हमने उसमें परिभाषित किया है। यदि पुण्यश्री का नंबर आता है तो पुण्यश्री किस पर आधारित है, रचनाकार कौन है, कितने इसमें किस विधा की रचना है, सारी की सारी चीजों का वर्णन हमने अपनी कृति में किया है। तो निश्चित रूप से इसका सही उत्तर हो गया नित्यानंद शास्त्री। नित्यानंद शास्त्री जी की ये कृति है पुण्यश्री चरितम, जिसमें मैंने बताया कि जैन साध्वी के चरित्र पर ये कृति जो है वो आधारित है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। मारवाड़ का इतिहास किस संस्कृत विद्वान द्वारा लिखा गया है? ठीक है, मारवाड़ का इतिहास किस संस्कृत विद्वान द्वारा लिखा गया होना चाहिए। कई बार ये कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाती है तो इस पर आप थोड़ा सा नजरअंदाज करेंगे इनको, लिपि को। तो किस विद्वान के द्वारा लिखा गया है, सवाल ये पूछा गया है इस पे। मारवाड़ का इतिहास रेवा प्रसाद द्विवेदी, विश्वेश्वरनाथ रेव, मधुसूदन ओझा, डॉक्टर प्रभाकर शर्मा। तो आप यदि जानते हैं, मैंने कहा कि यदि आप भली भांति जानते हैं तो आपको ये भी पता होगा कि मारवाड़ का इतिहास मतलब संस्कृत के कौन से ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने न सिर्फ संस्कृत पर कार्य किया है बल्कि संस्कृत के साथ साथ ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर भी उनकी बहुत महत्वपूर्ण पकड़ रही है और केवल एक ही नहीं, विभिन्न प्रकार के साहित्य की उन्होंने सृजन किया है, साहित्य का लेखन किया है। तो यदि इसका सही उत्तर हम देखते हैं तो विश्वेश्वरनाथ रेव, क्योंकि विश्वेश्वरनाथ रेव ने न सिर्फ मारवाड़ का इतिहास लिखा बल्कि विभिन्न प्रकार के ऐतिहासिक ग्रंथों की रचना की है और साथ ही साथ संस्कृत के ग्रंथों की भी रचना की है। ठीक है, तो कई बार सवाल पूछा जाता है कि कौन से ऐसे महानुभाव हैं, कौन से ऐसे रचनाकार हैं जिनका सरनेम रेव है। ठीक है, ये भी सवाल बनता है यहाँ पर, तो आपको ध्यान रखना है। सही उत्तर विश्वेश्वरनाथ रेव हो गया। जन्म परिचय आप भली भांति जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी कृति पंडित क्षमा राव की नहीं है? पंडिता क्षमा राव है ये। इनमें से कौन सी कृति पंडिता क्षमा राव की नहीं है? सत्याग्रह गीता, श्री ज्ञानेश्वर चरितम, श्री तुकाराम चरितम, चातुर्वर्णम। तो मैंने कहा कि यदि आप भली भांति जानते हैं, इन कृतियों का परिचय आपको प्राप्त है, इन कृतियों के बारे में आप जानते हैं ऑलरेडी, यदि आपने पढ़ रखी है सत्याग्रह गीता किन की है, यदि आपने पढ़ रखा है कि ज्ञानेश्वर चरितम, श्री तुकाराम चरितम, इस तरह की कृतियां तो पंडिता क्षमा राव ने लिखी हैं। क्योंकि आप जब बारीकी से चित्रण करते हैं, आप जब बारीकी से उसका आकलन करते हैं, किसी कृति के अंदर प्रवेश करते हैं, तो जब उनको पढ़ लेते हैं तो बहुत आसानी से पता चल जाता है कि ये कृति किनकी द्वारा लिखी गई है। और मैंने कहा केवल ऊपर पढ़ लेने से नहीं कि ज्ञानेश्वर चरितम क्षमा राव ने लिखा है, इतना नहीं, ज्ञानेश्वर चरितम में अंदर क्या है, यदि इन चीज़ों के बारे में आपको ज्ञान हो जाता है, ज्ञानेश्वर चरितम की कथा वस्तु आपको पता चल जाती है, उसका कलेवर कितना व्यापक है आपको पता चल जाता है, तो फिर भली भांति उसका उत्तर भी मिल जाता है। और चातुर्वर्णम तो बहुत महत्वपूर्ण कृति है, ठीक है, ये इनकी कृति जो है मूल रूप से नहीं है, तो इनका सही उत्तर जो है वो चातुर्वर्णम जो नामक कृति है यहाँ पर, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि ये चातुर्वर्णम नामक जो कृति है ये किन की है यहाँ पर, ठीक है, आपको ध्यान रखना है यहाँ पर। दो अपने नवल किशोर जो है, नवल किशोर कांकर भी है और नवल किशोर जी दूसरे भी हैं, तो उनमें से दोनों में से किन की कृति है या नहीं है। मैं एक क्लू डाल रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ उनमें से किसी की कृति है, सिर्फ और सिर्फ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि कृति जो है वो किन की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की समीक्षा करते हैं। शंकर जीवन आख्यानम कृति किन की है? शंकर जीवनाख्यानम नामक कृति किन की है? शंकराचार्य के जीवन पर आधारित, ठीक है। और यदि मूल रूप से इस कृति को हम देखें तो शंकराचार्य के जीवन पर आधारित नहीं है ये कृति जो है, ये अपने किसी परिजन पर आधारित है, आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है। शंकर जीवनाख्यानम यानी अपने परिजन शंकर पर आधारित है। अंबिका दत्त व्यास, श्री राम दवे, रेवा प्रसाद द्विवेदी, पंडिता क्षमा राव, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा पंडिता क्षमा राव, क्योंकि मैंने कहा कि इनके जीवन चरित्र पर आधारित है, ठीक है। कई बार लोग अपने पिता के ऊपर कृति लिखते हैं, कई बार लोग अपनी माता के जीवन पर कृति लिखते हैं, तो इसी प्रकार से ये जो है पंडिता क्षमा राव के द्वारा अपने परिजनों के ऊपर आधारित लिखी गई ये कृति है शंकर जीवनाख्यानम। तो विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। मैंने कहा कई बार ऐसा होता है कि शंकराचार्य के जीवन पर आधारित होती है, कई बार ऐसा कहता है किसी शंकर विशेष के जीवन पर आधारित होती है, तो इस तरह से इन कृतियों के बारे में आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि ये कृति आखिर है किन की, ठीक है। तो इनके कथा वस्तु पर आपको गौर करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। निम्न में से किस विद्वान को आगम रत्न की उपाधि दी गई थी? चार विद्वान आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। कौन से ऐसे विद्वान हैं जिनको आगम रत्न की उपाधि दी गई थी, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं सूर्यनारायण शास्त्री, बी जगदीश चंद्राचार्य, सी हरिशास्त्री दाधीच और डी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है वृद्धि चंद्र शास्त्री। आगम रत्न, अब आपको भलीभांति पता होना चाहिए कि आगम रत्न नामक उपाधि किन को दी गई है। कितने ऐसे रचनाकार होंगे संस्कृत को जिनको आगम रत्न जैसी उपाधियां मिली होंगी, ठीक है। कौन कौन से रचनाकार होंगे, तो विभिन्न प्रकार के ऐसे रचनाकार हो सकते हैं। एक बार मैं आपको ये भी बता देना चाहूंगा, जैसे सूर्य नारायण शास्त्री नंबर वन पर आपको दिखाई दे रहे, तो सूर्य नारायण शास्त्री के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि इनकी जन्मस्थली कौन सी यहाँ पर, क्योंकि ऐसे विद्वान है जिनकी कर्मभूमि राजस्थान रही है, जन्मभूमि राजस्थान नहीं रही है, ठीक है। सवाल वहां से भी बन सकता है, तो किसी भी रूप में प्रश्न बनते हैं, आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। तो सही उत्तर इसका हो गया पंडित हरि शास्त्री दाधीच, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की समीक्षा करते हैं।
कौन सी कृति तंत्र शास्त्र से संबद्ध मानी जाती है? सवाल दोहरा रहा हूं एक बार, इनमें से कौन सी कृति ऐसी है जो तंत्र शास्त्र से संबद्ध मानी जाती है? अलंकार कौतुकम, अंबिका सूक्तम, कौल विलास, वाणी लहरी। मैंने कहा यदि आपने एक एक पुस्तक की समीक्षा की है, एक एक पुस्तक की समीक्षा करने से मेरा तात्पर्य, यदि आपने अलंकार कौतुक नामक कृति के विषय वस्तु को पढ़ा है, उस अंदर क्या है इसको पढ़ा है, तो आप जानते हैं अलंकार कौतुकम में क्या है। यदि अंबिका सूक्तम को थोड़ा सा भी आपने हिंट देखा है तो आपको पता होगा कि ये तो किसी देवी देवता के ऊपर लिखा गया सूक्त है, सूक्त की रचना है। ठीक है, वाणी लहरी में देवी सरस्वती की आराधना की गई होगी, वाणी की आराधना की गई होगी। ठीक है, यदि आपको पता है तो बहुत आसानी से आप जानते हैं कि कौल विलास नामक जो कृति है ये तंत्र शास्त्र से मतलब संबद्ध दिखाई देती है, क्योंकि इसमें कौल का वर्णन किया गया कि कौल वस्तुतः है क्या। लेकिन ये चीजें आपको तब पता चलेंगी जब आप इनके अंदर प्रवेश करेंगे। जब तक किसी कृति के अंदर आप प्रवेश नहीं कर लेंगे, उसकी विषय वस्तु को नहीं जांच लेंगे, उसके कलेवर को नहीं जांच लेंगे, ठीक है, कौन से रचनाकार की कृति है इस बात का आपको एहसास नहीं होगा, तब तक इसका सही उत्तर निकल करके सामने नहीं आएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो आपके सामने है सी, कौल विलास। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। अभिनव काव्य प्रकाश के रचनाकार। अभिनव काव्य प्रकाश, काव्य प्रकाश के रचनाकार मम्मट के बारे में आपने बहुत सुना है, लेकिन ये नवीन काव्य प्रकाश है, अभिनव शब्द इसके आगे लग गया। अभिनव काव्य प्रकाश के रचनाकार Pandit Mohanlal Pandey, B Vidyadhar Shastri, C Girdhar Vyas Shastri, D doctor Hariram Acharya. अब आपको ये देखना है कि इनमें से कौन से ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने मूल रूप से अभिनव काव्य प्रकाश की रचना की है। ठीक है, अभिनव काव्य प्रकाश का मतलब उन्होंने कुछ नवीन सिद्धांतों की परिकल्पना की है। इनमें से कौन से ऐसे जो काव्यशास्त्रीय लक्षणों के पर अधिक अपनी कृति करते हैं, काव्यशास्त्रीय लक्षणों से परिपूर्ण जो ग्रंथों की रचना इनमें से कौन से विद्वान ने की होगी। यहाँ पर यदि जीवन परिचय आप पढ़ लेते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत आसानी से इन प्रश्नों का उत्तर आप निकाल लेते हैं। तो चलिए सही आंसर को देखते हैं, और इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है मूल रूप से पंडित गिरधर व्यास शास्त्री। ठीक है, पंडित गिरधर व्यास शास्त्री अभिनव काव्य प्रकाश के रचनाकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रचना पंडित गिरधर व्यास शास्त्री की नहीं है? देखिए अभी हमने पूछा था गिरधर व्यास शास्त्री की कृति कौन सी है, लेकिन यहां पूछा गया कि कौन सी कृति गिरधर व्यास शास्त्री की नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि आप अति विश्वास में, आत्मविश्वास तो होता है, होना भी चाहिए आदमी को, लेकिन अति विश्वास होता है ना, उसमें कई बार हम मारे जाते हैं, कई बार हम नहीं को नहीं देखते, और ऐसा बहुत से शिक्षार्थियों के साथ होता है। मैं पिछले उनतीस वर्षों से इस फील्ड में हूँ, एजुकेशन में, सरस्वती की निरत साधना में लीन हूँ मैं, और मैं देख रहा हूँ कि बहुत से विद्वान जो बहुत इंटेलिजेंट होते हैं अपने आप में, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या करते हैं, कुछ ना कुछ गलती करके आ जाते हैं। और कॉन्फिडेंस होना नहीं चाहिए आपको। विद्वान कहते हैं कि अच्छे तैराक जो होते हैं वो डूब कर मरते हैं, ठीक है, हालांकि ये विषय नहीं यहाँ पर, लेकिन मुझे बताना पड़ रहा है यहाँ पर कि बहुत ज़्यादा आपको कई बार ऐसा भी ओवर भी नहीं होना कि हाँ मुझे पता है।
कई बार ऐसा पूछा गिरधर व्यास की कृति नहीं है, तो जब नहीं पूछा जाएगा तो पहले जो कृति होगी वो गिरधर व्यास शास्त्री की ही होगी, ठीक है। तो आपको कई बार नहीं पे भी गौर करना चाहिए, बहुत से प्रश्न इसमें गलत होते हैं। तो इनमें से कौन सी कृति पंडित गिरधर व्यास शास्त्री की नहीं है? भागवत रहस्यम, पाणिनीय प्रवेशिका, आत्मचरितम, विश्व मानवीयम। तो इसका जो सही उत्तर है वो निकल करके सामने आता है विश्व मानवीयम, ठीक है। विश्व मानवीयम ना जो कृति है ये गिरधर व्यास शास्त्री की नहीं है। फिर मैं सवाल करता हूं कि विश्व मानवीयम यदि गिरधर व्यास शास्त्री की कृति नहीं है तो ये कृति किन की है, यही आपको पता हो जाना चाहिए, यही आपको पता हो जाना चाहिए, ठीक है। ये सारे के सारे प्रश्न, मैंने कहा कि जो मूल रूप से जो प्रश्नों की श्रृंखला जो प्राचीन कवि हैं बहुत आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। आप जानते हैं कालिदास की रचना कौन सी, आप जानते हैं कालिदास का नाटक कौन सा है, महाकाव्य कौन सा है, खंड काव्य कौन सा है, ठीक है। आप कादम्बरी को भली भांति जानते हैं, बाणभट्ट की कृति, आप विशाखदत्त की कृति को जानते हैं मुद्रा राक्षस है, क्योंकि वर्षों से आपने पढ़ा है, आपके सिलेबस का पार्ट रही है। लेकिन ये जो नए रचनाकार हैं, ये जो अर्वाचीन रचनाकार है, इनके बारे में पहली बात तो मटेरियल बहुत कम उपलब्ध होता है, और यदि मटेरियल उपलब्ध हो भी जाता है, ठीक है, तो ये विषय इतने मतलब थोड़े से टफ हो जाते हैं, दुरूह हो जाते हैं कि बार बार जब इनका अध्ययन करेंगे तभी जाकर के समस्याओं का समाधान हो पाएगा। तो इसलिए जहां से भी आपको उपलब्ध होती है कृतियां, निश्चित रूप से आप इनका अध्ययन बहुत बारीकी से कीजिए, क्योंकि मैं बार बार कहता हूं कि कुछ ऐसे टॉपिक हैं जो निश्चित रूप से आपको आगे लेकर के जाएंगे, ठीक है। अपने ढंग से आप इनका विश्लेषण कीजिए, तैयारी कीजिए। यदि आपके पास मटेरियल है, पुस्तक है, नोट्स है, तो आप पढ़िए, और यदि आप हमसे मदद लेना चाहते हैं तो निश्चित रूप से पुस्तक के लिए या फिर नोट्स आदि के लिए हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आनंद मंदाकिनी की रचनाकार इनमें से कौन है? आनंद मंदाकिनी, सूर्यनारायण शास्त्री, बी भट्ट मथुरानाथ शास्त्री, सी देवर्षि कलानाथ शास्त्री, डी विद्याधर शास्त्री। तो आपको पता होना चाहिए सूर्य नारायण शास्त्री किस विधा की रचना करते हैं। भट्ट मथुरानाथ शास्त्री, देवर्षि कलानाथ शास्त्री, दोनों पिता पुत्र का संबंध है, ठीक है। विद्याधर शास्त्री कौन कौन सी कृतियां इन्होंने की हैं, तो ये भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि मैंने कहा सवाल कहीं से भी बन सकता है। यदि देवर्षि कलानाथ शास्त्री जी के बारे में सवाल पूछा जाए तो भट्ट मथुरानाथ शास्त्री जी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यदि आनंद मंदाकिनी के रचनाकार की बात की जाए तो निश्चित रूप से इनके जो रचनाकार विद्याधर शास्त्री, सही उत्तर विद्याधर शास्त्री। देखिए प्रश्नों की श्रृंखला हम आपके साथ इसलिए जारी कर रहे हैं कि आपको पता चले कि लगभग आपकी तैयारी कैसी है। ये नहीं कि आपने हमारे साथ साथ प्रश्नों को देख लिया, सही है या गलत है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फर्क पड़ना चाहिए। हमारे साथ साथ मैं आपको समय दे रहा हूँ, 10-20 सेकंड का समय इसलिए दे रहा हूँ कि पहले से मैं बोलता हूँ आंसर, उससे पहले आप प्रश्नों का उत्तर निकाल करके रखें, तब जाकर के समस्याओं का समाधान हो पाएगा। कितने प्रश्न आप सही करते हैं, कितने प्रश्न आप गलत करते हैं, निश्चित रूप से पूरी श्रृंखला के साथ जुड़िए और देखिए कितने प्रश्न आपको सही आते हैं या कितने नहीं आते। ठीक है, क्योंकि मैंने कहा कि कुछ प्रश्न ऐसे हैं जो आपको अलग लेकर के जाएंगे, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपको अलग निकालेंगी, यहाँ पर सारी भीड़ से आपको अलग निकालेंगी। ठीक है, क्योंकि जो पारंपरिक पद्धति से पढ़ने वाली चीज़ें वो तो सब जानते हैं, भली भांति उन, उन्होंने रट रखी है अच्छी तरह से, पढ़ नहीं रखी बल्कि रट रखी है, हृदयंगम कर रखी है, कंठस्थ कर रखी है। लेकिन कुछ नवीन चीज़ें ऐसी हैं, कुछ यूनिट्स ऐसी हैं जो आपको अलग ढंग से आप अपने ढंग से आप तैयारी करेंगे। तो हमारी जितनी भी मदद हो सकती है हम उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। मैं बार बार कहता हूँ कि लगभग इतने लगभग तीस वर्षों के अंतराल के साथ साथ मैंने ये पूरे की पूरी इस व्यवस्था को सरस्वती की साधना की, तो हमारा कोई अब दूसरा उद्देश्य नहीं होता इनके पीछे। ठीक है, क्योंकि जो नए व्यक्ति जो हैं उनके पीछे कोई उद्देश्य हो सकता है, लेकिन हमने तो अपना पूरा जीवन लगभग इस साधना में व्यतीत कर दिया, तो हमारा कोई बहुत बड़ा उद्देश्य इसके पीछे नहीं होता। बस यही होता है कि संस्कृत का प्रचार प्रसार हो सके, अपनी भाषा की हमने सेवा की है, आने वाली पीढ़ियां भी इसी तरह विरासत में मतलब हम अपनी चीज़ें उनको दे के जाएं जितना हम जानते हैं। ठीक है, तो साथियों इस श्रृंखला को आगे हम बढ़ाते रहेंगे। आज की क्लास में इतना ही, फिलहाल नमस्कार। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।